आज हम लोग बात करेंगे आर्ट्स के जो टॉप कुछ कॉलेजेज हैं पूरे इंडिया में। चूँकि विद्यार्थी कहते हैं कि सर हम कहाँ पढ़ें, चूँकि विश्वविद्यालय बहुत हैं जहाँ पे आप पढ़ते हैं, लेकिन उस विश्वविद्यालय में कुछ सेलेक्टेड कॉलेज हैं जहाँ पे आर्ट्स की अच्छी पढ़ाई होती है, ह्यूमैनिटीज़ की अच्छी पढ़ाई होती है, अर्थात history, polity, geography, ECONOMICS, Hindi, ये सभी विषयों की पढ़ाई अच्छी होती है, लिटरेचर की पढ़ाई अच्छी होती है। तो हम जो ये सिलेक्शन हमारा कुछ कॉलेज है वो जो नैक है, जो हमारा भारत सरकार के द्वारा गठित की गई है, जो रैंकिंग करती है कॉलेज का, उसके आधार पर मैं कुछ सेलेक्टेड कॉलेज का नाम बता देता हूँ, ताकि जो इस बार प्लस टू पास किए हैं और सी यू टी के माध्यम से अलग-अलग कॉलेज का चॉइस होगा और उनके मन में सवाल होगा हम कौन कॉलेज में एडमिशन लें, कहाँ लें, कैसे पढ़ें, ये सारे बातें होगी। तो हम टॉप कॉलेज की बात करें, उसमें से एक है Symbiosis college of arts and commerce, ये पुणे, ये पुणे में है, जहाँ पे आर्ट्स और कॉमर्स की काफ़ी अच्छी पढ़ाई होती है। यहाँ का रिजल्ट काफ़ी अच्छा है, यहाँ पे प्लेसमेंट भी होता है, मतलब ग्रेजुएशन के बाद प्लेसमेंट भी होता है। बहुत कम विश्वविद्यालय है भारत में जहाँ पे ग्रेजुएशन के बाद प्लेसमेंट होता है। तो ये वैसा कॉलेज में से एक है जो आकि आपको नैक के द्वारा एक ग्रेड इसका दिया गया है और इसमें ग्रेजुएशन के बाद प्लेसमेंट होता है। ये पुणे में है, बाकी ये बिल्डिंग है, आप इसको आप इसके वेबसाइट पे जाके सर्च कर सकते हैं, सारा डिटेल्स आपको इसके बारे में मिलेगा। एक दूसरा कॉलेज है, देखिए दूसरा कॉलेज है Lady Shri Ram college of women Delhi. शायद ही कोई विद्यार्थी होंगे जो इनका नाम नहीं सुनेंगे। ये यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली में है, जहाँ पे महिलाओं के लिए द बेस्ट पढ़ाई होती है। यहाँ पर आर्ट्स और कॉमर्स दोनों की बेहतरीन पढ़ाई होती है। The Lady Shri Ram college of commerce is one of the oldest and most reputed college in Delhi under Delhi university. ये दिल्ली यूनिवर्सिटी में है। यहाँ पे बीएससी के प्रोग्राम के अलावा, स्टैटिस्टिक्स के प्रोग्राम के अलावा ह्यूमैनिटीज़ की पढ़ाई काफ़ी अच्छे तरीके से होती है। और यहाँ बहुत सारे प्रोफेशनल कोर्सेज भी हैं जहाँ से कंप्लीट करके, ऑनर्स कंप्लीट करके अच्छा प्लेसमेंट पा सकते हैं, या आगे अगर यूपीएससी वगैरह में आपको जाना है तो वहाँ जा सकते हैं। एक तीसरा कॉलेज का नाम है सेंट जेवियर कॉलेज अहमदाबाद। ये अहमदाबाद में है, गुजरात में है। ये बहुत टॉप टेन कॉलेजेज में एक है। टॉप टेन कॉलेज में आर्ट्स एंड ह्यूमैनिटीज़ की पढ़ाई काफ़ी अच्छी तरीके से यहाँ पे होती है। ये 1955 में स्थापित हुआ था और it has been manage by the Gujarat province of society of Jesus. एक क्रिश्चियंस कॉलेज है, एक काफ़ी बेहतरीन कॉलेज है और इसको ए प्लस का दर्जा मिला है नैक टीम से। ये गुजरात में है, तो यहाँ की जानकारी आप जो है ले सकते हैं बाकी इसके वेबसाइट पे जाके। लोयोला कॉलेज चेन्नई, देश के अलग अलग है। चेन्नई में भी अगर आप कुछ लोग, अगर हम ये चेन्नई पढ़ आगे लड़के पढ़ाई करेंगे तो लोयोला कॉलेज ऑफ चेन्नई है। The college got establish in 1925 और यूजीसी है जो रिकॉग्नाइज दिस कॉलेज जो एनएक के द्वारा है Has accredited with A plus plus grade. तो सोच सकते हैं जिस, जिसका A A plus plus, A A plus, A plus plus अच्छी क्वालिटी के कॉलेज में आती है, अच्छी रैंकिंग कॉलेज में आती है। तो लोयोला ऑफ कॉलेज ऑफ चेन्नई में भी ट्राई कर सकते हैं यदि आपने आगे प्लस टू के बाद बाहर जाके पढ़ने को सोचा है तब। फिर एक है Mithibai college of arts Mumbai, ये मुंबई में है, महाराष्ट्र में है। यहाँ पे आर्ट्स की काफ़ी अच्छी पढ़ाई होती है, सिराय है ना। तो ये आपका जो है इसका जो इस्टेब्लिशमेंट हुआ था 1961 में हुआ था और ये कॉलेज इसको जो ए ग्रेड प्राप्त है नैक के द्वारा, जहाँ पे best quality of best quality की पढ़ाई होती है in the field of arts and आपका जिसे ह्यूमैनिटीज़ कहते हैं। ये कॉलेज के बिल्डिंग से बड़ा खूबसूरत बिल्डिंग है। बाकी वेबसाइट पे जाके इसकी जानकारी आप हासिल कर सकते हैं। चलिए मैं आगे बताता हूँ। फर्गसन कॉलेज पुणे, ये पुणे महाराष्ट्र में कॉलेज है जहाँ पे आर्ट्स की बेहतरीन पढ़ाई होती है और इसके जो है एक ही in 2020 N I R F national institutional ranking framework जो केंद्र सरकार के द्वारा बनाई है, उसके द्वारा जो है इसे it is one of the top reputed college of Pune that has been awarded with A grade by NAAC. It is also one of the oldest college of Pune जहाँ पे आर्ट्स और ह्यूमैनिटीज़ की पढ़ाई काफ़ी बेहतरीन तरीके से कराई जाती है। देखिए इसका खूबसूरत सा दरवाज़ा है जो हमें अवेलेबल हुआ है, मैं आप लोग को दिखला रहा हूँ। बाकी तो ये ऑनलाइन आप सब कुछ देख सकते हैं, लेकिन मैं कुछ कॉलेजेस का नाम बता दे रहा हूँ जो आपकी सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा। संजीवियर कॉलेज कोलकाता, ये कोलकाता में है, बंगाल में है। ये संजीवियर कॉलेज कोलकाता में जो है एन I R F, जैसे इसके पहले मैं आपको बताया था एन I R F, ये आजकल क्वेश्चन पूछता है एन I R F का फुल फॉर्म क्या होता है, नेशनल इंस्टीट्यूशनल रैंकिंग फ्रेमवर्क। तो एन I R F के द्वारा इसका जो रैंक मिला है सेवन मिला है। It is an autonomous college that was establish in 1860, काफ़ी पुरानी कॉलेज है और ये बेहतरीन तरीके से यहाँ पे ह्यूमैनिटीज़ की पढ़ाई आपकी होती है। यदि आपने आज के आगे पढ़ाई करने के सोचे हैं तो आप यहाँ पे जाके आप एडमिशन ले सकते हैं। उसके बाद Sophia college for women Mumbai, Mumbai में है सोफिया कॉलेज ऑफ मुंबई। ये Sophia college is run by the governing body of the society for the higher education of women in India. The college got establish 1940, 1940 में इसका स्थापना हुआ है और ये आपका क्रिश्चियन माइनॉरिटी कॉलेज है और काफ़ी बेहतरीन कॉलेज है जहाँ पे ह्यूमैनिटीज़ की पढ़ाई काफ़ी अच्छी होती है। एक उसका एक खूबसूरत सा तस्वीर है जिस कॉलेज का मैं नाम बता रहा हूँ, Sophia college of women Mumbai. ये मुंबई में है। यहाँ पे काफ़ी जो महिलाएं हैं, जो लड़कियाँ हैं, आगे की पढ़ाई करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे जा सकते हैं। यहाँ का, यहाँ के बच्चे जो हैं काफ़ी ज़्यादा लोग यूपीएससी क्वालिफाई किए हैं और बहुत सारे यहाँ पे प्रोफेसर्स वगैरह भी हैं। आप बहुत ही खूबसूरत है, मैं एक सिंपल सा चित्र लिया हूँ, लेकिन आप जब खुद इस कॉलेज के वेबसाइट पर जाकर देखिएगा तो सारा इन्फॉर्मेशन आपको मिलेगा।
फिर है क्रिस्ट कॉलेज बेंगलोर, ये कर्नाटक में पड़ता है। Christ College Bangalore is one of the top ten college for the arts and humanities in India. इसका स्थापना 1969 में हुआ था और 2020 में N I R F rank this college in the third position in the private law category. और यहाँ पे काफ़ी बेहतरीन तरीके से पढ़ाई होती है। अब आते हैं हम लोग मिरिंडा हाउस दिल्ली, नाम सुनेंगे। मिरिंडा हाउस दिल्ली यूनिवर्सिटी का एक बहुत बेहतरीन कॉलेज है जहाँ पे first position as per the N I R F, यानी एन I R F के द्वारा इसका फर्स्ट पोजीशन रैंकिंग में है। The last but the best our list of ten colleges for the ArtsHumanities. ये ह्यूमैनिटीज़ में काफ़ी बेहतरीन कॉलेज है मिरिंडा हाउस, ये दिल्ली यूनिवर्सिटी में आपको पड़ता है। फिर है देखिए Hansraj college, Hansraj college university of Delhi में है, जहाँ पे ह्यूमैनिटीज़ की, जहाँ पे आर्ट्स की बेहतरीन ढंग से पढ़ाई आपको कराई जाती है। उसके बाद है ये कैंपस इन्हीं का, campus tour of Hansraj college, Mahatma Hansraj है। The college was founded by the DAV College Managing Committee on July ninety twenty six, twenty six July nineteen forty eight में इसका स्थापना हुआ था और ये काफ़ी बेहतरीन कॉलेज है जहाँ पे डीएवी के द्वारा संचालित की जाती है और आज के डेट में इसे भारत सरकार के द्वारा चलाई जाती है। उसके बाद देखिए मद्रास क्रिश्चियन कॉलेज है ना, मद्रास क्रिश्चियन कॉलेज ये मद्रास में है और यहाँ पर <clears throat> ह्यूमैनिटीज़ का, आर्ट्स का, जिसमें हिस्ट्री, पॉलिटी, ज्योग्राफी, ECONOMICS की काफ़ी बेहतरीन पढ़ाई होती है और आप इस कॉलेज को भी चुन सकते हैं यदि आपने आर्ट्स लेने का सोचा है तो। उसके बाद देखिए Gargi college, this is one of the institutions that have been constantly working toward turning a student into able citizen of this country. और इसका जो विजन है institution is to run itself into a center of excellence by promoting knowledge, creating new knowledge and finding its application by tapping the potential of staff and student. और बहुत बेहतरीन तरीके से यहाँ पर ह्यूमैनिटीज़ की पढ़ाई की जाती है, एक तरह से ट्रेनिंग दी जाती है जहाँ से पढ़ने के बाद आप यूपीएससी, बीपीएससी या किसी स्टेट पीसीएस में जाना हो या क्लाइंट के लिए जाना हो या अदर किसी कोर्सेज के लिए जाना हो, मास कम्युनिकेशन में जाना हो, ये सभी के लिए एक काफ़ी बेहतरीन कॉलेज में से एक कॉलेज है। राजहंस कॉलेज भी ये दिल्ली यूनिवर्सिटी में है जिसका स्थापना 1917 में हुआ था by great educationist and Rai Kedarnath. Rajhans College is one of the oldest college of Delhi, beginning from the humble precincts of the Daryaganj in old Delhi स्थापित है और यहाँ पे ह्यूमैनिटीज़ की पढ़ाई काफ़ी बेहतरीन तरीके से कराई जाती है। उसके बाद देखिए आपका है स्टेला स्टेला मैरिस कॉलेज, इसमें भी काफ़ी बेहतरीन तरीके से आर्ट्स की पढ़ाई की जाती है। ये हमारे कुछ Top Colleges था जिसके बारे में मैं आप लोग को बताया। K J Soumya college of arts and commerce, इस तरीके से डीएवी कॉलेज ये चंडीगढ़ में है, इसके बिल्डिंग खूबसूरत बिल्डिंग है। माउंट कैमल कॉलेज ये आपका दौलत राम कॉलेज ये भी दिल्ली यूनिवर्सिटी में है। वीमेंस क्रिश्चियन कॉलेज ये सत्रह ये, ये सारे कॉलेजेस है। ये बेहतर ये सारे बेहतरीन कॉलेजेज है जिसका मैंने आप लोग को नाम बताया। और ये सब कॉलेज के अलावा विश्वविद्यालय बहुत सारे हैं। उस विश्वविद्यालय में जो सेलेक्टेड कॉलेज है जहाँ पे ह्यूमैनिटीज़ की अच्छी पढ़ाई की जाती है, मैंने उस सभी का नाम बताया। वैसे सेंट्रल यूनिवर्सिटी में जहाँ कहीं भी आपको ह्यूमैनिटीज़ की पढ़ाई होती है, काफ़ी बेहतरीन तरीके से पढ़ाई होती है। Presidency university Kolkata, presidency college या यूनिवर्सिटी आपका जो है मद्रास या Vishwa Bharati Shanti Niketan, Bengal, university of Delhi के लगभग सभी कॉलेज, उसमें से मैं कुछ कॉलेजेस का नाम बताया। बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी, जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी, उसके बाद आपका अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी, इसके अलावा जामिया मिलिया यूनिवर्सिटी के अलावा इंद्रप्रस्थ यूनिवर्सिटी, प्राइवेट में अशोका यूनिवर्सिटी, इन सभी जगहों पर ह्यूमैनिटीज़ की काफ़ी बेहतरीन पढ़ाई होती है, जहाँ से आप पढ़ लिख कर अच्छा कर सकते हैं। देखिए, अगर आपने ह्यूमैनिटीज़ लिया है तो आपको अंदर लिखने, सुनने और एनालिटिकल पावर होना चाहिए, तभी आगे आप अच्छा कुछ कर सकते हैं। यदि आपने ह्यूमैनिटीज़ लिया है तो आप अपने आप को कमज़ोर ना समझे, इसमें काफ़ी कैरियर ऑप्शंस है। लेकिन हाँ, हम यही कहेंगे कि टेन प्लस टू के बाद एक अच्छे संस्था में जाकर एडमिशन लेने का प्रयास कीजिए, जिसके लिए आपको C U T common university entrance exam pass करना होता है। अगर इस एग्जाम को पास करके जाते हैं तो आपको अच्छा कॉलेज मिलता है और अच्छा माहौल मिलता है, एक अच्छा प्लेटफॉर्म मिलता है जहाँ पे आपको काफ़ी एक्सपोजर मिलता है, नए नए लोगों से मिलते हैं, पूरे दुनिया से जुड़ते हैं। जब अभी आप यहाँ लगता है तो आप बहुत कुछ जानते हैं, लेकिन जब दुनिया अलग अलग जगहों पर जाइए लगे नहीं हम बहुत कुछ नहीं हैं। और कभी एक घमंड नहीं करना चाहिए कि हम बहुत जानते हैं, जो भी जानते हैं सफिशिएंट है। और मैं यही कहूँगा कि यदि आपने हिस्ट्री, पॉलिटी, ज्योग्राफी, ECONOMICS ये सभी पेपर में किसी पेपर को लिए हैं, आप इसे मन से पढ़िए। इस फील्ड में काफ़ी कैरियर ऑप्शंस है। यूपीएससी के अलावा, स्टेट पीसीएस के अलावा जर्नलिज्म में, मास कम्युनि जिसे हम लोग मास कम्युनिकेशन कहते हैं, या आपका जुडिशियरी में, या फिर टीचिंग्स में, या फिर ट्रेवल्स में, या फिर लेखनी में, बहुत सारे ऑप्शंस आपको भरे पड़े हुए हैं। और इसमें कि अभी तो साइंस वाले, कॉमर्स वाले विद्यार्थी भी पढ़कर फिर इसमें ट्राई मारने के लिए सोच रहे हैं। तो मैं यही कहूँगा, यदि आपने आर्ट्स में आर्ट्स का चयन किया है तो इसमें जो है एलेवेंथ अभी टेंथ पास किए होंगे तो एलेवेंथ पढ़ेंगे, ट्वेल्थ पढ़ेंगे, लेकिन साथ में जो सिक्स टू टेंथ का अगर आपके पास कमांड नहीं है तो उस बुक को रखिए, उस बुक को एक से दो बार कम से कम रिवाइज कर जाइए और जो इंपॉर्टेंट फैक्ट्स है उसको लिखिए। और उसके बाद जिस फील्ड में आपको जाना है उसके क्वेश्चंस रखिए। मान लीजिए यूपीएससी क्वालिफाई करना है, यूपीएससी में जाना है, या लेक्चरशिप में जाना है, क्लैट में कर, क्लैट क्वालिफाई करके जुडिशरी में जाना है, लॉ यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेना है, या मास कम्युनिकेशन जिस किस सेक्टर से में जाना है उस सेक्टर्स के, उस सेक्टर के लिए पूरी तरीके से डिवोटेड हो जाएं, आपको सफलता निश्चित मिलेगा। धन्यवाद।